आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, CHEMISTRY, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, the question is IUPAC name of the following compound. तो इस कंपाउंड का हमको IUPAC नेम लिखना है। तो IUPAC नेम लिखने के लिए सबसे पहले तो हम लोग देखते हैं कि क्या कोई फंक्शनल ग्रुप है। तो हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि ये NITROGEN लगा हुआ है, तो ये अमीन टाइप का क्या है, आपका फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है, ठीक है। तो ये अमीन हो गया, ठीक है। सो अब इसमें जो है, अब इसके बाद क्या है कि हम लोग चूज करते हैं parent carbon chain. So parent carbon chain ऐसी चूज करते हैं जिसमें आपका फंक्शनल ग्रुप भी आए और longest number of carbon atoms भी आए उस चेन में, मतलब उस चेन में ज्यादा से ज्यादा कार्बन एटम आ जाए, ठीक है। तो अगर हम इसकी बात करें कि मैं इसको उस तरीके से, मतलब इसको एक और तरीके से लिख सकता हूँ क्या, आ, ये आपका सी टू एच फाइव जो है ये लगा हुआ एन, और यहाँ सी एच थ्री, और यहाँ सी, और ये सी एच थ्री, और यहाँ सी टू एच फाइव को लिख सकता हूँ सी एच टू, और ये सी एच थ्री, और यहाँ सी एच टू, और ये सी एच थ्री, ठीक है। सो लॉन्गेस्ट कार्बन चेन जो है वो हम चूज करेंगे फंक्शनल ग्रुप को कंसीडर करते हुए। तो अगर हम बात करें कि लॉन्गेस्ट कार्बन चेन जो है वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। सो यहाँ से आपका ये जो है ये वाली हो जाएगी आपकी चेन, और इसमें आ रहा है आपका फंक्शनल ग्रुप, ठीक है। सो ये आपकी चेन हो जाएगी। सो नंबरिंग कहाँ से की जाए, अगर हम यहाँ से करते हैं वन टू थ्री आ रहा है इधर फंक्शनल ग्रुप पे, और इधर से करते हैं तो वन टू थ्री आ रहा है। तो आप कहीं से भी नंबरिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि थ्री पर ही आ रहा है आपका फंक्शनल। सो वन टू थ्री फोर और ये फाइव, ठीक है। इस तरीके से मैंने कर दिया। अब क्या होगा कि ये जो NITROGEN से लगी हुई सब्स्टिट्यूएंट, मतलब NITROGEN से लगे हुए ग्रुप्स जो है वो सब्स्टिट्यूएंट का काम करेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर सब्स्टिट्यूएंट का काम करेंगे। तो अब इसका IUPAC नेम जो है वो किस तरीके से लिखा जाएगा, यहाँ NITROGEN से जुड़ा हुआ एक इथाइल ग्रुप है, एक मिथाइल ग्रुप है। तो एक कार्बन को मिथाइल बोलते हैं और दो कार्बन को क्या बोला जाता है, एथिल ग्रुप, ठीक है। सो एथिल में ई जो है वो इंग्लिश अल्फाबेट में पहले आता है और जो मेथिल है वो इंग्लिश अल्फाबेट में बाद में आता है, इसलिए जो लिखा जाएगा वो इंग्लिश अल्फाबेट के अकॉर्डिंग जो है वो आपका IUPAC नेम लिखा जाएगा। तो पहले में आ जाएगा एन एथिल, फिर आ जाएगा आपका एन मेथिल, ठीक है, और फिर आ जाएगा आपका क्या आ जाएगा, हाँ, तो ये सब्स्टिट्यूएंट का काम खत्म हो गया। अब इसके बाद जो है वो आपका आएगा क्या, आ, आ, थर्ड पोजीशन पे आपका क्या है, मिथाइल ग्रुप है, तो लिखेंगे थ्री मेथिल, और आपकी लॉन्गेस्ट कार्बन चेन जो है वो आपकी कितनी की पेरेंट कार्बन चेन वो फाइव की बनी थी, मतलब ये हो जाएगा फाइव मेंबर रिंग, मतलब सॉरी फाइव कार्बन की चेन थी, सो पेंटेन।
और क्या हो जाएगा, और थर्ड नंबर पे क्या है आपका फंक्शनल ग्रुप, मतलब अमीन लगा हुआ, तो पेंटेन थ्री अमीन इसका क्या हो जाएगा, IUPAC नेम हो जाएगा, ठीक है। सो क्या क्या हुआ, N ethyl N methyl three methyl pentane three amine, इसका क्या हो जाएगा, IUPAC नेम हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।